कि वेसे तो हमारे भारत देश का पांच अजार साल पुराना जो इतियास रहा है वो काला अतीत रहा है जातिवाद और भेदभाव के कारण हमें कही जगे शर्म से सीर जुकाना भी पड़ा है मुझे लगता है आज आजाजी के 73 साल बाद भी अमारे दली समाज को नियाय नहीं मिला यह बात एक अलग है कि उची जाती में से खुश लोग हरी राम जी सुलंकी जैसे लोग आगे आए और उन्होंने समरस्ता का पुरा प्रियास करा किन्तु वे भी आसफल रहें यह हमारे लिए बहुत दुख दे आज आजादी के 33 साल बाद भी दली समाज को जलने के लिए इस्थान नहीं मिला यहां तक कि प्रसाशन भी उपस्तित था तैसिलदार भी उपस्तित थे फिर भी हमारी दलीत मैला को दलीत के सव को जलने के लिए सबर्णों ने उची जाती के लोगों ने जगे नहीं थी मैं अपने इर्दय से बहुत सम्मान करता था इस वर्ग का इस समाज का कि कही ने कहीं यह हमें अपना समझता है किन्तों आज मेरे देखने में आया कि जब जीते जी मरने के बाद मुर्दे से इतना वेखबाव कर रहें तो जीते जी हमारे लोगों के साथ कितना भेखबाव होता है। आज भी हम उनके लिए गुलाम हैं और एक बात बता दो मित्रों आज ये चटवाड़ा से हम अपमानित होके आए सासन ने आपात कालिन टेंट की वेवस्ता करी टेंट से ये लगाए और आपात कालिन चद्दर लगा कर यहां पर जंगल में हम जो यह दा संस्कार कर रहे है यह अमारी उपलब्दी नहीं है और यह सम्रस्ता का प्रतीक भी नहीं है और यह इंदु धर्म की शान में नहीं है यह धर्म के उपर दिक्कार किया है हमारे लोगों ने यह धर्म धर्म को बेच्चत किया है तो हमारे लोगों ने हमारे कौन लोग जो हमारे धर्म के ठेकेदार बनते हैं और भे ठेकेदार जो अपने आपको कहते हैं कि हम गर्म से को मिन्व है आज हमारे को शर्म मेसुस हो लि कि लास को दा संस्कार सम्मान पुर्वक नहीं करा पाया बहुत दुखा थे आशोव नहीं है किम तो चिंता का विशे और दसुरुपे की राफ्ट के लोगों से हम किस प्रकार लड़ेंगे एसे लोगों के विचारों से कैसे लड़ेंगे हम कि अजारों की बस्ती में एक भी एक भी व्यक्तियक्के नहीं आया जिसने अमारे दलीत के साओं को हाथ लगा के बोला हो कि मनोच परमार दलीत समाज के साथ हम भी खड़ें सिर्प हरी राम सोलंकी ने प्रयास करें किन्तु उनकी भी प्रयासों को असफल करार देगी तिया गया गाउं के लोगों के द्वा था और आज हमको जंगल में जलाना पड़ा प्रसाक्राशन ने भी को मदद नहीं करी वर को में यूड़ को जाती घूसल को में पार दिया और समसान वाहा हhouses जहां पर हम जलने के तहीं से कहता हूं कि में हिंदु फिर से कह रहा हूं में मेडिया के सामने हैं आज मैं गर्व से नहीं कहता है शर्म से कह रहा हूं कि में में